हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका हमारे चैनल coding india में। दोस्तों यहाँ पर हमारा ट्यूटोरियल चल रहा है hackerrank का 30 days of code challenge और आज के इस वीडियो में हम देखेंगे डे नाइन्थ का सोल्यूशन। तो टाइम वेस्ट ना करते हुए चलते हैं अपने कंप्यूटर की स्क्रीन पर और देखते हैं कि क्या हमारे पास प्रॉब्लम है और कैसे हम इसको सोल्व करेंगे। तो दोस्तों आ गए हम अपने कंप्यूटर की स्क्रीन पर और आज का हमारा प्रॉब्लम है रिकर्शन। तो रिकर्शन होता क्या है? रिकर्शन मीन्स एक ही फंक्शन को उस फंक्शन के अंदर कॉल करना। डैट मीन्स मैंने एक फंक्शन बनाया है, उसी को उसके अंदर कॉल करना, ठीक है, उसको हम बोलते हैं रिकर्शन। रिकर्शन का मतलब होता है एक फंक्शन को कॉल करना बार बार, ठीक है दोस्तों। तो चलिए आज हम अपना टास्क पढ़ लेते हैं कि क्या है recursive method for calculating factorial. तो फैक्टोरियल का ये मेथड बताया उसने। Functional description, complete the factorial function in the editor below, be sure to use recursion. Code दिया हुआ है फैक्टोरियल फंक्शन के साथ, आपने ये कंप्लीट कोड करना है और रिकर्शन यूज करना है। Factorial has the following parameter. तो दोस्तों जिसने अभी तक मेरी फैक्टोरियल की वीडियो नहीं देखी है वो आप वीडियो देख लीजिए, उससे आपको क्लियर हो जाएगा कि कैसे हम ये सोल्व करेंगे, ठीक है दोस्तों। तो चलिए आज हम नीचे आते हैं और इनपुट फॉर्मेट देखते हैं। A single integer n and constant two to twelve तक। तो चलिए दोस्तों अब हम सोल्व कर लेते हैं अपने रिकर्शन फंक्शन को। एंड यहाँ पर अपना python का लैंग्वेज है हम सेलेक्ट किया हुआ है। तो हम क्या करेंगे, हमारे पास फैक्टोरियल का फंक्शन उन्होंने बना के दिया हुआ है, यहाँ पर हमने कोड लिखना है, ठीक है। तो कंडीशन चलाएंगे if n equal equals to one, अगर मेरा n वन है तो रिटर्न वन कर दो, रिटर्न वन। एल्स, एल्स क्या करना है, एल्स मुझको रिटर्न करना है return n into factorial into, इसको मैं डालूंगा ब्रैकेट्स में, बिकॉज जैसे मेरा जो रिजल्ट आएगा वो आएगा कितना है, मान लो फाइव है, ठीक है। तो मैं बताता हूँ मैं कर क्या रहा हूँ, factorial factorial n minus one, ठीक है दोस्तों। अब यहाँ पर मान लो मेरे पास फाइव है, ठीक है, five is n equal equals to one, क्या फाइव एक के इक्वल है? नहीं, बड़ा है या छोटा, कोई भी कुछ भी है। कंडीशन यहाँ पर ये आ रही है कि एक के एक के इक्वल तो नहीं है, नहीं है, तो फिर वो एल्स के आएगा, एल्स में आएगा। फाइव इंटू कितना फैक्टोरियल हमारे पास फाइव है, तो फाइव माइनस वन है तो फोर हो जाएगा, ठीक है। Five minus five multiply four कितना होता है, फाइव मल्टीप्लाई फोर होता है हमारे पास ट्वेंटी। तो ये फिर चेक करेगा कि एन कितना है, एन हमारे पास फोर था तो फिर माइनस होगा, थ्री हो जाएगा, हमारे पास ट्वेंटी था सिक्सटी हो जाएगा। फिर चेक करेगा यहाँ पर कितना था, तो हमारे पास हम चेक कर रहे हैं क्या, हमारे पास अभी थ्री था तो टू हो जाएगा, वन ट्वेंटी आ जाएगा फैक्टोरियल। तो दोस्तों ऐसे होता है फैक्टोरियल का मीन्स बार बार उसको कॉल करना, और जब तक वन नहीं हो जाता तब तक ये फंक्शन चलता रहे, और जैसे ही वन हो जाए तो वो ये फंक्शन रिटर्न कर दे, ठीक है, यानी उन, उसको वन के साथ मल्टीप्लाई कर दे। एन वन है तो वन के साथ मल्टीप्लाई करेगा तो उतना ही रहेगा। तो रन कोड करके हम देखते हैं कि क्या हमारा ये सक्सेसफुल रन हो रहा है या कुछ एरर आ रहा है। तो यहाँ पर कुछ एक एरर है, चेक कर लेते हैं कि क्या एरर आ रहा है। इनवैलिड सिंटैक्स डेफ, तो ये एरर यहाँ पर ऐसे लिखना है, यस। तो दोस्तों हमारा ये कंग्रेचुलेशंस आ चुका है, सैंपल टेस्ट के ज़ीरो रन हो चुका है। अब हम क्या करेंगे, अब हम सबमिट कोड के ऊपर क्लिक कर देते हैं ताकि देख लेंगे कि हमारा ये सक्सेसफुल रन हुआ है या कुछ एरर आया है टेस्ट केस वन टू में। तो दोस्तों ये हमारा ये सक्सेसफुल रन हो चुका है एंड सारे टेस्ट केस भी क्लियर हो चुके हैं एंड हमें कंग्रेचुलेशंस का मैसेज भी आ चुका है। तो दोस्तों मिलते हैं अगली वीडियो में जहां पर हम देखेंगे नेक्स्ट वीडियो किस चीज़ का है। तो दोस्तों मिलते हैं अगली वीडियो में जहां पर हम देखेंगे बाइनरी नंबर्स। तो अगर ये वीडियो अच्छी लगी होगी तो please like share and subscribe करना ना भूलें।